हेलो दोस्तों, मैं आकाश सर COMPETITION ACADEMY के डिजिटल प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि हमने पिछली दो वीडियो में कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व किए थे, आज मैं आपके, आपके लिए कुछ थ्योरी का पार्ट लेकर के आया हूं, जिसमें से पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की कुछ अवस्थाएं हैं, जिसमें एक अवस्था है कौन सा, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। आज हम लोग इस पूर्व संक्रियात्मक अवस्था के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए आइए फिर पूर्व संक्रियात्मक अवस्था को पढ़ते हैं। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था की अगर विशेषताओं के बारे में देखा जाए कि बच्चे का संज्ञानात्मक विकास जो है वो किस तरह से होता है, तो पूर्व संक्रियात्मक अवस्थाओं में बच्चे का जो विकास होता है, ऐसा माना जाता है कि जब बच्चा संवेदी क्रियात्मक अवस्था से संवेदी क्रियात्मक अवस्था से पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में प्रवेश करता है तो बच्चे के अंदर बहुत सारे प्रतीकात्मक परिवर्तन होते हैं। और यहां पर आकर के बच्चा चीजों को, संसार को क्या करता है, प्रतीकों के माध्यम से देखना शुरू करता है। प्रतीकों के माध्यम से देखना शुरू करता है, कहने का मतलब यह है कि अगर आप किसी भी स्कूल में जाओगे, ठीक है, अगर आप किसी भी बच्चे का जो स्कूल है, जैसे कि आजकल आंगनबाड़ी में पढ़ाते हैं, ठीक है, आजकल क्या करते हैं, नर्सरी पढ़ा रहे हैं, ठीक है, ऐसे स्कूल में जब आ-, आप जा करके देखोगे या प्राथमिक विद्यालय में आप जा करके देखोगे तो विद्यालय के चारों कोनों में, चारों दीवारों पर प्रतीकों के माध्यम, कहने का मतलब है अलग-अलग प्रकार की चित्र जो कुछ ना कुछ अर्थ प्रकट करते हो, ऐसी चित्रें जो है वो दीवारों पर लगे हुए रहते हैं। इसका अर्थ यह होता है कि बच्चा जो है वो चित्र लगा क्यों रहता है, क्योंकि बच्चा उन चीजों को देखता है और उन चीजों को देख करके ही वो क्या करता है, उन चीज संसार को देखना सीखता है। समझ आ रहा है? तो बच्चा जो है वो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में कैसे संसार को देखता है, तो प्रतीकों के माध्यम से संसार को देखता है। हम लोग देखे हैं, हम भी पढ़े हैं, जब प्राथमिक विद्यालय में जाओगे तो ऐसा किसी गांव का चित्र बने रहता है जहां पर कोई पानी भरते हुए जा रहे हैं, ऐसा करके चित्र बने रहता है, या किसी तालाब का चित्र रहता है, उस तालाब में बतख हो गया या कोई आदमी नहाते हुए, इन सभी चीजों को दिखाया जाता है। ऐसा क्यों दिखाया जाता है? क्योंकि और इन्हीं चित्रों को क्या किया जाता है, स्कूलों में लगाया जाता है, क्योंकि बच्चा जो है वो इस कंडीशन में संसार को जो देखता है वो किसके माध्यम से देखता है, चित्र के माध्यम से देखता है और अपने दिमाग में उस चीजों को बैठाता है। कहने का मतलब यह है कि जो बच्चा होता है वो इस कंडीशन में, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में, इस अवस्था में संसार को प्रतीकों के माध्यम से देखता है। इसके अतिरिक्त हम ये कह सकते हैं कि जब हम छोटे रहते हैं तो हमारे दादा दादी जी क्या करते हैं, हमको किसी न किसी चीजों के बारे में कहानियां सुनाते हैं, राजा रानी की कहानियां सुनाते हैं, ठीक है, या भूतों के बारे में भी कहानियां सुनाते हैं। उन कहानियों के माध्यम से ही हम क्या करते हैं, संसार को देखना शुरू करते हैं। अगर हमको हमारे दादा दादी के द्वारा यह बताया जाता है कि जैसे लाइट बंद होता है या अंधेरे में भूत आता है, तो जैसे ही लाइट बंद होता है या अंधेरा होता है तो हम अंधेरे से डर जाते हैं, क्योंकि हम संसार को किस माध्यम से देखते हैं, उस कहानी के माध्यम से देखते हैं, उस प्रतीक के माध्यम से देखते हैं। उसी को बोला जाता है कि बच्चा जो है वो, अ, संसार को किस माध्यम से देखता है? तो प्रतीकों के माध्यम से संसार को देखता है। ये ये अवस्था इस अवस्था किस अवस्था में पाया जाएगा? तो ये पाया जाएगा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में। इसका दूसरा चीज है, दूसरा विशेषता है भाषा और विचार। अगर हम लोग भाषा की बात करें तो पियाजे जी का कहना है कि भाषा जो होता है वो बच्चे के संज्ञानात्मक विकास में, ठीक है, बच्चे के संज्ञानात्मक विकास में ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभाता। मतलब संज्ञानात्मक विकास में जो भाषा होता है वो महत्वपूर्ण नहीं होता, ठीक है, महत्वपूर्ण नहीं होता। तो फिर क्या होता है? अगर भाषा महत्वपूर्ण नहीं है तो फिर क्या महत्वपूर्ण है? तो पियाजे का कहना है कि बच्चा क्या करता है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में ऐन्द्रिक और चालन गतिविधियों के माध्यम से। कहने का मतलब है चालन गतिविधि मतलब वो कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ करके अपने शरीरों के, शरीर के अंगों के माध्यम से, ठीक है, अपनी इंद्रियों के माध्यम से चालन गतिविधि करता है, कुछ ना कुछ गतिविधि करता है और गतिविधि करके वो क्या करता है, अनुभव को प्राप्त करता है। और अनुभव को प्राप्त करके, ठीक है, अनुभव को क्या करता है, प्राप्त करता है और उस अनुभव को वो क्या कर देता है, शब्दों के माध्यम से व्यक्त कर देता है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं, समझना। एक बच्चा है, ठीक है, पियाजे क्या करते हैं, विचार को ज्यादा महत्व देते हैं। अब समझना इसको, इसका अर्थ समझना, ठीक है। अनुभव कहने का मतलब यह है कि बच्चा क्या करता है, इंद्रिय माध्यम से और चालन गतिविधि के माध्यम से क्या करता है, चीजों को सीखता है, अनुभव प्राप्त करता है। कहने का मतलब यह है कि पहले बच्चा विचार करता है, उसके बाद उसको क्या करता है, भाषा का रूप देता है या किसी शब्द का रूप देता है। कहने का मतलब यह है, जैसे इसके पहले वाली अवस्था है वस्तु स्थायित्व का गुण। अगर आप किसी चीजों को दिखा दिया जाए, <clears throat> एक बच्चा है घर में, उस बच्चे को क्या किया जाएगा, आप सामने से आए, फिर आप दरवाजे के पीछे क्या हो गए, छुप गए। दरवाजे के पीछे क्या किए, छुप गए। अब जब आप दरवाजे के पीछे छुप गए तो बच्चा पहले सोचता है, पहले विचार करता है और विचार करके क्या करता है, उस समय बच्चा जो है वो बोलना सीखा नहीं है अभी। बच्चा क्या करता है, पहले विचार करता है कि ये कहां चले गया और कहां चले गया तो वो कुछ दूरी जा करके आपको खोजेगा, आपको देखेगा, ठीक है, आपको देखेगा, आप दरवाजे के पीछे छुप गए हो, आपको देखने के लिए जाएगा, देखने के लिए जाएगा, फिर आप वहां नहीं मिलोगे तो फिर बच्चा क्या करता है, उन चीजों के बारे में सोचेगा कि ये कहां चले गया और उसके बाद लास्ट कंडीशन में ये इस जगह पर पहुंचता है, पूरा उसको क्या हो जाता है, अनुभव हो जाता है कि अब वो यहां नहीं है। तो उस नहीं है को बच्चा क्या करता है, अपने शब्दों के माध्यम से व्यक्त करता है। फिर वो क्या बोलेगा बच्चा, थोड़ा देर देखेगा और देखने के बाद बच्चा बोलेगा नहीं, नहीं। उसके लिए वर्ड यूज करता है नहीं, वो पूरा नहीं बोलता नहीं है करके, उसके लिए वर्ड कौन सा यूज करता है वो नहीं या गई।
ऐसे करके किसी शब्दों के माध्यम से उस चीजों को व्यक्त करता है। कहने का मतलब यह है कि बच्चा पहले क्या करता है, कहने का मतलब है पहले बच्चा उन चीजों को विचार करता है, ठीक है, अपनी गतिविधियों के माध्यम से अनुभव प्राप्त करता है और अनुभव प्राप्त करके फिर उसको क्या करता है, शब्दों का लेबल लगा देता है या उस चीजों को नामांकित कर देता है। समझ आ गया? जैसे कि वो बच्चा खोजने के बाद क्या बोल दिया, नहीं, एक शब्द में उसको बोल दिया नहीं। वो पहले से नहीं नहीं बोला, पहले वो गतिविधियां किया, ऐन्द्रिक माध्यम से, अपनी आंखों के माध्यम से वो चीजों को देखा कि वो कहां है, है कि नहीं है, पहले विचार किया, उसके बाद उसके लिए एक शब्द लेकर के आया, कौन सा, नहीं। यही चीज को क्या पियाजे जी समझाते हैं, भाषा और विचार, कि भाषा जो है वो महत्वपूर्ण नहीं है, भाषा को तो अनुभव प्राप्त करने के बाद क्या किया जाता है, नामांकित किया जाता है, जबकि महत्वपूर्ण क्या है, विचार। ये चीज को याद रखना। इसके अतिरिक्त एक चीज को याद रखना कि यही वो अवस्था है जहां पे भाषा का भी जो विकास होता है, भाषा का जो विकास होता है वो सबसे ज्यादा होता है। उसके बाद भी जो पियाजे हैं वो भाषा को महत्वपूर्ण नहीं मानते, वो ऐन्द्रिक और चालन गतिविधियों को के अनुसार जो अनुभव प्राप्त होता है उसी को क्या मानते हैं, महत्वपूर्ण मानते हैं, यानी विचार को महत्वपूर्ण मानते हैं। ठीक है, इसका अगला पॉइंट जब हम देखते हैं, खेल के माध्यम से विकास। ठीक है, तो खेल के माध्यम से संज्ञानात्मक विकास कैसे होता है? अगर हम खेल के माध्यम से विकास देखें तो पियाजे जो है वो खेल के माध्यम से विकास को महत्वपूर्ण मानते हैं। ठीक है, खेल के माध्यम से विकास को महत्वपूर्ण मानने का मतलब यह है कि आप देखना, ये जो दो साल, दो से सात साल की जो बच्चा है या बच्ची है, ठीक है, ये क्या करते हैं, खेल में अनुकरण करते हैं। खेल में अनुकरण करने का मतलब यह है कि हम जैसे फोन में बात करते हैं, ठीक है, तो आप दो तीन साल चार साल के अगर बच्चे को देखोगे, पांच साल के बच्चे को, तो हम जैसे फोन में बात करते हैं तो वो किसी भी चीज को, जैसे कंघी हो गया, ठीक है, कंघी हो गया, या कोई भी लकड़ी का इतना बड़ा चीज हो गया, कोई भी चीज उठा लेते हैं और उठा करके वो क्या करते हैं, अपने से बात करना प्रारंभ कर देते हैं। ठीक है, प्रायः बात करते हैं किससे, नानी से या मामा से, है ना, ऐसा ही होता है। कभी दादा दादी से बहुत कम बात करते हैं, तो बात किससे करते हैं, नानी से या मामा से। ठीक है, तो खेल के माध्यम से भी बच्चे क्या करते हैं, अपना संज्ञानात्मक विकास करते हैं। समझ आ गया? जैसे मोबाइल में अनुकरण करके बात करना, है ना। दूसरी चीज कौन सा हो गया, खेल के माध्यम से जैसे किसी को डॉक्टर बना दिया जाता है, है ना, कोई ट्रेन चला रहा हूं बोल के या गाड़ी चला रहा हूं बोल के लोगों को पीछे बैठा देते हैं, है ना। खेल नाटक करते हैं, मतलब एक प्रकार से क्या करते हैं, खेल का नाटक करते हैं कि मैं ड्राइवर हूं, मैं गाड़ी चला रहा हूं या बस चला रहा हूं और बस के पीछे तुम लोग सब बैठो, ऐसा करके खेल करते हैं। या कोई हस्बैंड बन जाता है, कोई वाइफ बन जाती है, कोई उसके बच्चे बन जाते हैं और वो क्या करते हैं, चीजों को करते हैं। जैसे कि पापा के आने का नाटक करते हैं कि बच्चा आके बताता है कि मम्मी मम्मी पापा आ गए, ठीक है, ऐसे करके ये जो नाटक हम लोग खेलते हैं और सभी जने खेले हैं, ऐसा नाटक सभी जने खेले हैं, तो ये जो खेल के नाटक करते हैं इनमें भी बच्चे का संज्ञानात्मक विकास होता है, ऐसा पियाजे जी का कहना है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें चित्रकारी, तो चित्रकारी भी एक कारण है जिसके माध्यम से बच्चे का संज्ञानात्मक विकास होता है।
अगर आप बच्चे को रंगीन पेन दे दिया जाए और कागज दे दिया जाए, ठीक है, तो बच्चा जैसे बड़े अगर कोई घर में पढ़ने लिखने वाले हों तो उनको देख करके बच्चा क्या करता है, पेन और कागज पा करके बच्चा पेन में ही कुछ ना कुछ गुदागादी करने लग जाता है, ठीक है, कुछ ना कुछ गुदागादी करते हैं, भले उसका कोई अर्थ ना हो, समझ आ रहा है, उस गुदागादी का कोई अर्थ ना हो, लेकिन बच्चे को लगता है कि मैंने कुछ बनाया है। समझ आ गया। धीरे धीरे बच्चा लगभग तीन साल की उम्र में पहुंचता है, तो तीन साल की उम्र में पहुंच करके बच्चा जो है वो लगभग लगभग क्या करता है, कुछ ना कुछ चीजें बनाना शुरू कर देता है, जो हो सकता है बड़ों को समझ ना आए, लेकिन छोटे के लिए वो क्या करता है, जैसे ऐसे ऐसे बिंदु बना दिया, ये ऐसे ऐसे क्या कर दिया, बिंदु बना दिया, और बिंदु बना करके बताता है कि ये जो है वो क्या है, एक जगह है, और यहां से कूद करके, जैसे एक खरगोश है, कौन है, खरगोश है, और वो खरगोश क्या करता है, यहां से कूद करके यहां, और यहां से कूद करके यहां, और यहां से कूद करके यहां ऐसे जाता है, ठीक है। भले ही उसको बड़ों जो है, बड़े जो है वो ना समझे, लेकिन बच्चे जो है वो अपने समझने के लिए लगभग ऐसे चित्रकारी करके बनाते हैं और संज्ञानात्मक विकास करते हैं। समझ आया? तो ये जो चार चीजें हैं, एक तो कौन सा चित्रकारी, दूसरा खेल के माध्यम से विकास, उसके बाद भाषा और विचार, और उसके बाद प्रतीकों के माध्यम से संसार को देखना। ये चार चीजें पूर्व संक्रियात्मक अवस्था की क्या है, विशेषताएं हैं, ठीक है। जो पॉजिटिव है, जो क्या है, पॉजिटिव है, प्रतीकों के माध्यम से संसार को देखना, समझ आ गया। जैसे दादा दादी के कहानियों के द्वारा, स्कूल में बने हुए चित्रों के द्वारा, इन सब के द्वारा क्या किया जाता है, बच्चा जो संसार को देखता है, संसार को देखता है कि संसार या दुनिया कैसी है, समझ आ रहा है, संसार या दुनिया कैसी है, इन चीजों को वो प्रति, प्रतीकों के माध्यम से क्या करता है, देखता है। समझ आ गया, संसार या दुनिया कैसी है। उसके बाद जब अपन बात करते हैं भाषा विचार, तो भाषा को ज्यादा महत्व न दे करके विचार को महत्व दिया जाता है, क्योंकि बच्चा जो है ऐन्द्रिक और चालक गतिविधियों के माध्यम से क्या करता है, अनुभव प्राप्त करता है और उस अनुभव को शब्दों के माध्यम से नामांकित करता है। समझ आ गया, जैसे एग्जाम्पल छुपने वाला। उसके बाद खेल के माध्यम से विकास, तो खेल के माध्यम से नाटक करना, ठीक है, ये सारी चीजें, कुछ ना कुछ नाटक करके खेलना, अनुकरण करना, फोन में बात करते हुए अनुकरण करना, बच्चे को लगता है कि वो क्या कर रहे हैं, नाटक कर रहे हैं, ठीक है, यही चीजें होती है। और उसके बाद फिर क्या आ जाएगा, चित्रकारी। तो चित्रकारी के माध्यम से भी क्या किया जाता है, गुदागादी करके चित्रों को क्या किया जाता है, अर्थपूर्ण रूप से बनाया जाता है। समझ आ गया। तो ये जो चीजें हैं वो क्या है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था की विशेषताएं हैं जो पॉजिटिव है, ठीक है। इसके बाद अगर जब हम लोग बात करते हैं तो इसकी सीमाएं भी हैं, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था की सीमाएं भी हैं। इन सीमाओं में जो सबसे पहला सीमा है वो कौन सा है? अहम केंद्रिता, अहम केंद्रित, ठीक है। इन सीमाओं में जो सबसे पहला सीमा है वो कौन सा है? अहम केंद्रित, ये वाला। और इस अहम केंद्रितपन के कारण उस बच्चे में जीववादी सोच का लक्षण भी आ जाता है। ये दोनों चीजें क्या है? वह पूर्व संक्रियात्मक अवस्थाओं की सीमाएं हैं। अहम केंद्रित कहने का मतलब यह है कि बच्चा केवल क्या करता है, अपने ही दृष्टिकोण से चीजों को देखता है, अपने दृष्टिकोण से, ठीक है, अपने दृष्टिकोण से क्या करता है, चीजों को देखता है और दूसरों के दृष्टिकोण को नहीं समझ पाता। चीजों को देखता है और दूसरों के दृष्टिकोण को, दूसरों की दृष्टिकोण को समझ नहीं पाता, समझ नहीं पाता, ठीक है, समझ नहीं पाता। कहने का मतलब यह है, जो अहम केंद्रित गुण होता है उसमें बच्चा वही सोचता है, बच्चे को लगता है कि मैं जिस चीज को जिस हिसाब से देख रहा हूं, सारे जने को वो चीज कैसे लगता है, वो भी वही हिसाब से देख रहे हैं। कहने का मतलब यह है, अगर मैं किसी चीज को गलत तरीके से देख रहा हूं या मैं किसी चीज को अच्छे तरीके से देख रहा हूं तो दूसरे का नजरिया भी वैसा ही होगा जैसा मेरा नजरिया है। समझ आ रहा है? इसी को बोला जाता है क्या, अहम केंद्रित दृष्टिकोण, ठीक है, जो बच्चे में पाया जाता है। और ये अहम केंद्रित दृष्टिकोण जो है वो पूर्व संक्रियात्मक अवस्थाएं की क्या है, सीमाएं हैं। अहम केंद्रित कहने का मतलब है कि बच्चा अपने आप में ही क्या रहता है, केंद्रित रहता है। उसको लगता है जो मैं कर रहा हूं वो सही है, जिस नजरिए से मैं देख रहा हूं उसी नजरिए से सभी जने देखते हैं और जैसा मैं चाहता हूं वैसा ही सब चाहते हैं। समझ आ गया? इसी को क्या बोला जाता है, अहम केंद्रित का गुण बोला जाता है। इसका मतलब यह है, पियाजे ने अहम केंद्रित के गुण को समझाने के लिए, ठीक है, इसके गुण को समझाने के लिए एक शोध किया था जिसको बोलते हैं तीन पर्वतों की, तीन पर्वतों की श्रृंखला, ठीक है, तीन पर्वतों की श्रृंखला वाला एक शोध किया था। इस तीन पर्वतों की श्रृंखला में वो शोध में क्या पता किया कि उसने तीन पर्वत बना दिए, थ्री डी मॉडल में तीन पर्वत बना दिए, ठीक है, थ्री डी मॉडल में क्या किए, वो तीन पर्वत बना लिए, ठीक है, ये तीन ऐसे करके पर्वत बना लिए। और इस तीन पर्वत में क्या किए, वो एक साइड क्या किए, एक साइड एक, एक जने को रख दिए, ठीक है, एक साइड क्या किए, एक बच्ची को रख दिए, ठीक है, ये बच्ची का नाम मान लेते हैं ए, ठीक है, और एक साइड क्या किए, एक साइड रख दिए किसको, एक दूसरी बच्ची को जिसका नाम क्या है समझ लो बी, ठीक है, इसका नाम क्या है बी। अहम केंद्रिता का मतलब यह है ये जो बच्ची यहाँ से पर्वत को देख रही है, ठीक है, मान लिया जाए इसके ऊपर किसी चीज़ को रख देते हैं, इसके ऊपर किसी चीज़ को और इसके ऊपर इसकी चोटी में किसी चीज़ को रख देते हैं। पियाजे के अनुसार एक की चोटी में रखा गया था मकान को, घर को, ठीक है, एक थ्री मॉडल बनाया गया था, उसमें रखा गया था घर को, एक में रखा गया था बर्फ़ को और एक में रखा गया था किसको, एक क्रॉस करके रखा गया था। क्या रखा गया था? एक क्रॉस रखा गया था, ठीक है। अब पियाजे के अनुसार दो बच्चों, बच्चियों को रखा गया और दोनों बच्चियों को पूछा गया कि इसके दृष्टिकोण से, ठीक है, इस बच्ची को पूछा जा रहा है कि इसके दृष्टिकोण से ये इन पर्वतों में क्या चीज़ों को देख पा रही है। समझ आ गया? ये जो बच्ची बी है, वो बच्ची जो ए है, तो बच्ची ए जो चीज़ों को देख रही है, उन चीज़ों को कि क्या चीज़ों को देख पा रही है करके किससे पूछा जा रहा है, बच्ची बी से, ठीक है। लेकिन ये जो बच्ची बी है वो केवल उसी चीज़ को बता पा रही है जो वो खुद देख पा रही है, ना कि वो जो ये जो चीज़ को देख पा रही है उसको बता पा रही है। कहने का मतलब यह है कि वो केवल अपने ही दृष्टिकोण को बता पा रही है, ना कि सामने वाले के दृष्टिकोण को। समझ आ गया? तो इसी को बोला जाता है अहम केंद्रिता का गुण। समझ आ गया? अहम केंद्रिता का गुण। इसके अतिरिक्त ये जो जीववादी सोच है, ठीक है, इसके अतिरिक्त ये जो जीववादी सोच है, इस जीववादी सोच की जब हम लोग बात करते हैं तो ये अहम केंद्रिता के कारण ही, इसका कारण क्या है? अहम केंद्रिता। इसका कारण क्या है? अहम केंद्रिता। इस अहम केंद्रिता के कारण ही बच्चे में जीववादी सोच जो है वो उत्पन्न हो जाता है। जीववादी सोच जो है वो क्या होता है? उत्पन्न होता है। कहने का मतलब यह है कि ये जो जीववादी सोच है, बच्चा सोचता है कि निर्जीव चीज़ों में, ठीक है, निर्जीव चीज़ों में भी क्या होता है, निर्जीव चीज़ों में भी क्या होता है, जीव पाया जाता है। जीव जो है वो क्या होता है, पाया जाता है। निर्जीव चीज़ों में भी जीव जो है वो पाया जाता है। कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर बच्चा क्या करता है, भौतिक चीज़ों को, ठीक है, भौतिक चीज़ों को क्या करता है, मानवीय चीज़ों से युक्त कर लेता है। भौतिक चीज़ें मतलब कोई वस्तु है, ठीक है, कोई भी वस्तु है तो उस वस्तु को भी क्या कर देता है, वो मानवीय चीज़ों से क्या कर देता है, युक्त कर देता है। उसको लगता है कि जो भौतिक चीज़ें हैं मतलब वस्तु है, उनमें भी क्या होता है, जीव का गुण पाया जाता है। समझ आ गया? कहने का मतलब यह है कि बच्चा आप देखोगे, ठीक है, बच्चा एक गुड़िया रख लेते हैं और उस गुड़िया को क्या करते हैं, कपड़ा पहनाते हैं, ठीक है, कपड़ा पहनाते हैं, उसको खाना खिलाते हैं, खाना खिलाते हैं, उस गुड़िया से क्या करते हैं, बातें करते हैं। अगर उस गुड़िया को थोड़ा सा चोट लग गया तो उस गुड़िया को बात बातें करके जिससे चोट लगा उस चीज़ों को मारते भी हैं। समझ आ गया? या अपने आप को चोट लग गया, बच्चे को देखना आप, बच्चा कहीं से गिर गया तो गिर गया तो या बच्चे को किसी से लग गया तो हम मम्मी पापा क्या करते हैं, इससे लगा, इससे लगा करके क्या करते हैं, उस चीज़ों को मारते हैं।
तो बच्चा क्या सोचता है कि उसको भी दर्द हुआ है और बच्चा अब क्या करता है, खलखला के हंसने लग जाता है या फिर खुश हो जाता है। इसका मतलब यह है कि बच्चे में जीववादी सोच का सोच जो है वो आ जाता है और बच्चा निर्जीव चीजों में भी क्या पाया, क्या सोचता है कि उसमें जीव पाया जाता है। समझ आ गया? तो इसी को बोला जाता है क्या, जीववादी सोच। और इस जीववादी सोच का कारण क्या है, अहम केंद्रितता। याद रखना, इस जीववादी सोच का कारण क्या है, अहम केंद्रितता। ठीक है, इसका एक और उदाहरण लिया जाता है। ऐसा बोला जाता है कि जो सूर्य है, ठीक है, सूर्य जो है वो बादल से नाराज होकर के कहीं दूर चले गए हैं। ठीक है, सूर्य जो है वो बादल से नाराज होकर के कहीं दूर चले गया है। इसका मतलब यह है कि सूर्य और बादल भौतिक चीजें हैं, तो बच्चा क्या करता है कि भौतिक चीजों को मानवीय चीजों में जोड़ देता है। कहने का मतलब सूर्य के अंदर जीव वाला गुण है और वो नाराज भी होता है, और नाराज किससे हो गया है, बादल से। और वो एक्चुअल में हुआ क्या है, बादल में सूर्य छिप गया है, बादल में सूर्य छिप गया है। उसी को बच्चा बोलता है कि बाबा सूर्य जो है वो बादल से नाराज होकर के कहीं दूर चले गया है। उसको लगता है कि उनमें क्या है, जीव का गुण पाया जाता है। ठीक है, तो ये चीज क्या होता है, जीववादी सोच। उदाहरण को लिख लेना कि सूर्य जो है वो बादल से नाराज होकर के कहीं दूर चले गया है। ये किसका उदाहरण है, तो जीववादी सोच का उदाहरण है। आइए इसका अगला देखते हैं। अगला जब हम देखते हैं तो इसमें एक चीज है, संरक्षण को समझ पाने में असमर्थता। ठीक है, ये तीसरी नंबर की कमियां है। ठीक है, अभी दो देख लिए, एक अहम केंद्रित और दूसरा जीववादी सोच। ये जो तीसरी नंबर की कमियां है वो क्या है, संरक्षण को समझने में असमर्थता। संरक्षण को समझने में असमर्थता कहने का मतलब संरक्षण में कमी। ठीक है, संरक्षण में कमी, इसका उदाहरण लेते हैं और उदाहरण के द्वारा इसको क्या करते हैं, समझते हैं। ठीक है, संरक्षण को समझने में असमर्थता। ये जो संरक्षण है, आप एक चीज समझो, एक बच्चा है, उस एक बच्चे को क्या किया जाता है, दो गिलास पानी दिखाया जाता है। ठीक है, ये गिलास ऐसा समझ लो कि ये लंबा ग्लास है। ठीक है, ये क्या है, ग्लास है, और इस ग्लास में यहां तक के भरा हुआ है क्या, पानी। ठीक है, ये पूरे ग्लास में क्या भरा हुआ है, पानी। ये एक और ग्लास ले लेते हैं। ठीक है, सेम साइज का ही ग्लास है, ये सेम साइज का ही ग्लास है, और इस ग्लास में भी सेम साइज के क्या ले लेते हैं हम लोग, पानी। सेम साइज का भरा हुआ क्या है इसमें, पानी। ठीक है, ये दो ग्लास है, एक है कौन सा ग्लास ए, दूसरा है कौन सा ग्लास बी। ठीक है, दो ग्लास है, इन दोनों ग्लास में सेम ग्लास है, सेम ग्लास में सेम प्रकार से पानी भरा हुआ है। अगर कोई छोटा मोटा ऊपर नीचे दिखेगा तो समझ जाना कि ये दोनों सेम है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि छोटा और बड़ा है, यहां बताने का अर्थ है कि दोनों जो है वो सेम है। ठीक है, तो पानी जो है वो सेम ग्लास में है और सेम मात्रा में है। ठीक है, अब बच्चे को जब पूछा जाता है कि जो पानी है वो किसमें कम और किसमें ज़्यादा है। तो बच्चा क्या करता है, वो बता देता है कि पानी जो है वो दोनों में समान मात्रा में उपलब्ध है। ठीक है, बच्चा क्या करता है, वो बताता है कि जो पानी है वो दोनों में क्या है, समान है, मतलब दोनों में बराबर है। अब हम लोग क्या करते हैं, ये जो पानी बी है, ठीक है, ये जो पानी बी है उस पानी को क्या करते हैं, एक चौड़े बर्तन में ले लेते हैं। पानी को क्या करेंगे, एक चौड़े बर्तन में ले लेंगे। ठीक है, ऐसा समझ लो कि घर का कोई गुंडी है, ठीक है, या फिर कोई गंजी है, तो ग्लास का जो पानी है उसको हम लोग किसमें ले लेंगे, चौड़े बर्तन में। और जब चौड़े बर्तन में लेते हैं और इस ग्लास के पानी को क्या कर दिया जाएगा, इस इस चौड़े बर्तन में डाल दिया जाएगा। अब ये पानी जो यहाँ तक के था, इस चौड़े बर्तन में आने के बाद क्या होगा, ये पानी यहाँ तक के हो जाएगा। ठीक है, ये पानी अब कहाँ तक के हो गया, यहाँ तक के हो गया। पानी उतना ही है, पानी के मात्रा में किसी भी प्रकार से कमी नहीं है। इस पानी को बस इसमें डाला गया है क्योंकि चौड़ा बर्तन है, इसीलिए ये पानी क्या हो गया, कम हो गया और ये पानी चौड़ाई में फैल गया। अब बच्चे को पूछा जाएगा कि ये जो सी है, ठीक है, इसको मान लेते हैं सी और इसको मान लेते हैं ए, कि पानी ए में ज्यादा है या बी सी में ज्यादा है। ठीक है, और ये पानी को बच्चे के सामने ही क्या किया गया है, डाला गया है। ठीक है, इसमें से करके क्या किया गया है, इसमें। अब बच्चे को अगर पूछा जाए कि पानी ए में ज्यादा है या पानी सी में, तो बच्चा जवाब देता है क्या पानी ए। ठीक है, पानी ए। इसका कारण क्या है, बच्चे का केंद्रीकरण। इसका कारण क्या है, बच्चे का केंद्रीकरण। ये ये वाला जो केंद्रीकरण है, ठीक है, ये जो चौथा कारण है केंद्रीकरण, इसका कारण क्या है, बच्चे का केंद्रीकरण। बच्चे का जो केंद्रीकरण है वो इस पानी की ऊंचाई पे फोकस है। ठीक है, बच्चे का जो केंद्र बिंदु है वो कहाँ पर है, इस पानी की ऊंचाई में है। पानी की ऊंचाई कहने का मतलब यह है, बच्चे को लगा कि सबसे ज्यादा ऊंचाई में पानी जिसमें रहेगा उसका केंद्रीकरण कहाँ है, मतलब बच्चे का फोकस कहाँ है, इस ऊंचाई पर है। ऊंचाई में अगर पानी ज्यादा है तो उस बर्तन में भी पानी ज्यादा होगा। यहाँ पर ऊंचाई में पानी कम हो गया है तो बच्चे को लग रहा है कि यहाँ पर पानी जो है वो क्या है, कम है। ठीक है, क्यों, इसका कारण क्या है, तो इसका कारण है क्या, केंद्रीकरण। इसका कारण है क्या, केंद्रीकरण। क्योंकि बच्चे केवल किसी भी परिस्थिति के एक पक्ष को दे, देखते हैं, उसके दूसरे पक्ष को नहीं देख पाते। समझ आ रहा है, कोई भी चीज को बच्चा जो है वो केवल एक ही पक्ष को देख पाता है, दूसरे पक्ष को नहीं देख पाता। उसका कारण है केंद्रीकरण। मतलब बच्चे का जो फोकस है वो कहाँ है, ऊंचाई पर है। बच्चा ये नहीं देख रहा है कि ये जो पानी है इसकी जो ऊंचाई है उसकी भरपाई किसके द्वारा कर दी गई है, चौड़ाई के द्वारा। समझ आ गया, उसकी भरपाई किसके द्वारा कर दी गई है, चौड़ाई के द्वारा। तो इसी को बोला जाता है कि बच्चे में संरक्षण की कमी पाई जाती है या संरक्षण को समझ पाने में असमर्थता होता है। समझ आया, बच्चे में समर्थ, संरक्षण को समझ पाने में असमर्थता होता है। उसका कारण क्या है? केंद्रीकरण। ठीक है, तो बच्चे शुरू से देख किसको रहा है? ऊंचाई को। यहां पर दोनों की ऊंचाई बराबर है, बच्चा बोल दिया दोनों में बराबर पानी है। यहां पर ऊंचाई कम हो गया, बच्चा मात्रा को नहीं देख पा रहा है। समझ आ गया? बच्चा मात्रा को नहीं देख पा रहा है, मात्रा बराबर है लेकिन वो किसको देख रहा है? उसके स्वरूप को। समझ आ गया? और वो क्या हो गया, उसकी ऊंचाई जो है वो कम, तो ऊंचाई कम होने की वजह से वो क्या बोल रहा है कि पानी इसमें ज्यादा है, मतलब संरक्षण को वो नहीं समझ पा रहा है। समझ आ गया? ये क्लियर है। केंद्रीकरण, तो इसका चौथा जो कमी है वो कौन सा है, सीमाएं है वो कौन सा है? केंद्रीकरण। तो केंद्रीकरण में आप समझ गए कि बच्चा किसी भी परिस्थिति के केवल एक पक्ष को देखता है, उसके दूसरे पक्ष को नहीं देख पाता। बच्चा ये नहीं देख पा रहा है कि इसमें का पानी इसमें डाला गया है और जि, जिसका ऊंचाई, जो इसमें ऊंचाई है उसकी भरपाई यहां किसमें हो गई है? चौड़ाई। तो इस चीज को बच्चा नहीं देख पा रहा है, वो केवल केंद्रीकरण में ऊंचाई पर फोकस है, चौड़ाई को नहीं देख पा रहे, एक पहलू को नहीं देख पा रहे। क्लियर है? उसके बाद अगर बात करें विपरीत प्रतिक्रिया, या इसी को बोला जाता है अपलटावी का गुण। क्या बोला जाता है? अपलटावी का गुण, अपलटावी का गुण। ठीक है, अपलटावी का गुण कहने का मतलब इसी से समझो, ठीक है, इसी से ही सारी चीजें बन जाएंगी। अपलटावी का गुण कहने का मतलब ये, ये है, बच्चे में यहां अपलटावी का गुण पाया जाता है, या ये बोल सकते हैं कि जो विपरीत प्रतिक्रिया होती है तो वे विपरीत प्रतिक्रिया नहीं कर पाता है। क्या नहीं कर पाता है? विपरीत क्रिया अभी प्रतिक्रिया नहीं कर पाता है। ठीक है, नहीं कर पाता है। कहने का मतलब यह है, अगर हम कोई कार्य का निष्पादन करते हैं, कोई भी कार्य हम करते हैं, तो एक चरण से लेकर के अगर उसको विभिन्न चरणों में करें हैं, ठीक है, एक चरण से लेकर के विभिन्न चरणों में करें, मतलब चरणों की क्रमिक श्रृंखला के रूप, ठीक है, तो बच्चा जहां से शुरुआत करे हैं उसको चरण दर चरण, चरण दर चरण आकर के कार्य का, कार्य को खत्म करने तक के, और कार्य को खत्म करने से लेकर के अपने दिमाग को वापस पलटा करके मूल बिंदु तक के, जहां से कार्य को शुरू किए थे वहां तक पलट करके सोचने की जो उसमें क्षमता होती है वो नहीं पाया जाता। एक प्रकार से बोला जाता है कि जो विपरीत प्रतिक्रिया का गुण होता है वो नहीं पाया जाता। इसको एग्जांपल से समझो। यहां पर क्या किए, एक पानी को हम लोग क्या किए, ऊंचाई के हिसाब से जैसे यहां तक इसमें पानी भरा है ग्लास में, इसको हम लोग पलट दिए किसमें, इसमें चौड़े बर्तन में। और जब चौड़े बर्तन में हम लोग पानी में पानी को पलटे तो पानी की मात्रा वही है, बस उसकी चौड़ाई के कारण क्या हो गया, उसकी ऊंचाई कम हो गई है। इसी चीज को ये कार्य का निष्पादन हुआ, यहां से पानी को यहां डाल दिए, ठीक है। अब इसी पानी को अगर वो बच्चा उल्टा करके सोचे कि इस पानी को जब हम वापस इसी गिलास में डालेंगे तो वो पानी फिर से इसी ऊंचाई में यहीं तक के आ जाएगा। कहने का मतलब यह है कि बच्चा पानी को इसमें डालना और इसमें से निकाल करके पानी को इसमें डालना, तो जो बराबर मात्रा है इसमें जो डाले हैं, अगर इसमें डालेंगे तो वो पानी क्या हो जाएगा, बराबर मात्रा में हो जाएगा। इस प्रकार उसको पलट करके बच्चा नहीं सोच पाता। इसी को बोला जाता है क्या, अपलटावी का गुण, ठीक है, अपलटावी का गुण, ठीक है। तो जो संरक्षण को समझने की असमर्थता होती है ना, वो एक तो केंद्रीकरण के कारण होता है और एक विपरीत प्रतिक्रिया या अपलटावी गुण के कारण होता है। अगर इन दोनों में कारण पूछेगा ना कि संरक्षण को समझ पाने की असमर्थता किसके कारण होती है, तो वो किसके कारण होता है, एक तो केंद्रीकरण के कारण और दूसरा किसके कारण, विपरीत प्रतिक्रिया के कारण, क्योंकि उसके अंदर विपरीत प्रतिक्रिया करने की क्षमता ही नहीं है, है ना। और उसका जो दिक्कत है वो क्या है, केंद्रीकरण है। वो किसी भी परिस्थिति के केवल एक ही पक्ष को देखता है, दूसरे पक्ष को नहीं देख पाता है। समझ आया, क्लियर है। इसके बाद देखो वर्गीकरण का अभाव। वर्गीकरण का अभाव कहने का मतलब यह है कि इस समय बच्चे के अंदर क्या होता है, वर्गीकरण का अभाव पाया जाता है। वर्गीकरण का अभाव कहने का मतलब आप ये समझ लो कि जैसे कि अपन बोलते हैं एक टोटल पेन लेते हैं, ठीक है, उस पेन में 12 पेन जो है वो नीले कलर के हैं। कितने कलर के हैं, नीले कलर के, ठीक है, और 8 पेन जो है वो काले कलर के हैं। 8 पेन जो है वो काले कलर के हैं, ठीक है। 12 पेन जो है वो नीले कलर के हैं और 8 पेन जो है वो काले कलर के हैं। अब बच्चे से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, समझना, अब बच्चे से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि नीले कलर के पेन ज्यादा हैं, नीले कलर के पेन, ठीक है, नीले कलर के पेन ज्यादा है, ठीक है, ज्यादा है, या पेन ज्यादा है, या पेन ज्यादा है, ठीक है, ऐसा पूछा जाता है। नीले कलर के पेन ज्यादा है या पेन ज्यादा है, समझना मेरी बात को, ऐसा पूछा जा रहा है। एक तो 12 ठोक नीले कलर का पेन है, 8 ठोक काले कलर का पेन है। अब बच्चे से यह पूछा जा रहा है कि नीले कलर के पेन ज्यादा है या पेन ज्यादा है, तो बच्चे का जवाब आएगा नीले कलर का पेन। समझ आ गया। टोटल पेन कितने हैं, 12 और 8 20। टोटल पेन कितने हैं, 12 और 8 20। तो यहां पे पूछा जा रहा है कि पेन ज्यादा है या नीले कलर के पेन ज्यादा है, तो बच्चे का जवाब है क्या, नीले कलर के पेन, क्योंकि बच्चा यहां पे किसको देख रहा है, संख्या को, यहां पे वर्गीकरण नहीं कर पा रहा है। उसको यह समझ नहीं आ रहा है कि चाहे वो नीले हो चाहे वो काले हो, वो क्या है, पेन ही है, ठीक है। वो कलर में और उसमें वो नहीं देख पा रहा है, उसके वर्गीकरण करने का उसके में क्या है, अभाव है। बच्चा क्या कर रहा है यहां पे, पेन ज्यादा है या नीले कलर का पेन ज्यादा है, ठीक है, तो वो आंसर दे रहा है किसको, संख्या को, जो संख्या में ज्यादा है उसको, ठीक है। वो किसी भी प्रकार से वर्गीकरण नहीं कर पा रहा है, तो वो आंसर किसको देता है, नीले कलर के पेन, जबकि उसका आंसर क्या आएगा यहाँ पे, पेन, क्योंकि पेन यहाँ पे चाहे वो नीले हो चाहे काले हो, दोनों के दोनों क्या है, पेन है। समझ आ गया। अगर इसको ऐसे नहीं समझोगे तो वर्गीकरण एक चीज तो समझ सकते हो, जैसे वर्गीकरण कहने का मतलब यह है किसी भी चीज का हो, है ना, किसी भी चीज, कॉपी कॉपी को अलग रखना है, ठीक है, बुक बुक को अलग रखना है, है ना, या कौन बुक है, बहुत सारे बुक हैं, तो उस बुक में जैसे सीडीपी का बुक है, ठीक है, इन्वायरमेंट का बुक है, मैथ्स का बुक है, तो इन चीजों को अगर उसको अलग अलग रख के जमाने के लिए बोलोगे तो वो ऐसा नहीं जमा पाता, वो बुक को पूरा क्या करेगा, एक साथ बुक को जस का तस जमा देगा। इसी को बोला जाता है क्या, वर्गीकरण का अभाव। वो मैथ्स के बुक को अलग या साइंस के बुक को अलग, इन्वायरमेंट के बुक को अलग जमा देगा, ऐसा वो नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो उसके में वर्गीकरण का क्या होता है, अभाव पाया जाता है। तो ये था आज का हमारा क्लास जो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था से रिलेटेड था। टोटल चार जो है वो उसकी विशेषताएं हैं, ठीक है, जिसमें से आत्मकेंद्रित हो गया, खेल के माध्यम से संज्ञानात्मक विकास हो गया, है ना, भाषा और विचार और चित्रकारी, ये जो चीजें हैं वो उसके पॉजिटिव विशेषताएं हैं, ठीक है। और अगर हम लोग पूर्व संक्रियात्मक विशेषताओं, पूर्व संक्रियात्मक अवस्थाओं की सीमाओं की बात करें तो इसमें सबसे पहला चीज क्या पढ़े हम लोग, अहम केंद्रित, ठीक है, जहां बच्चा दूसरे के दृष्टिकोण को नहीं देख पाता, केवल अपने ही दृष्टिकोण से चीजों को देखता है, समझ आ गया, जिसमें तीन पर्वत वाला हम लोग देखे। उसके बाद फिर हम लोग किसको देखे, जीववादी सोच। तो जीववादी सोच का कारण क्या है, अहम केंद्रित। जीववादी सोच का कारण क्या है, अहम केंद्रित, क्योंकि बच्चे को लगता है कि इसमें जीव है, अगर उसको नहीं भी बोल, उसको मना भी करोगे कि इसमें जीव नहीं है तो भी बच्चे को लगता है कि इसमें जीव है, क्योंकि बच्चा जो है वो अहम केंद्रित है, और बच्चा को जो लगता है कि इसमें जीव है तो बच्चे को लगता है, सबको लगता है कि इसमें जीव है, समझ आ गया। तो उसका कारण क्या हो गया, अहम केंद्रित। उसके बाद संरक्षण को समझ पाने की असमर्थता, तो ये हो गया। और संरक्षण को समझ पाने की असमर्थता में उसका कारण क्या होगा, केंद्रीकरण और विपरीत प्रतिक्रिया, ठीक है। और लास्ट कौन सा हो जाएगा, वर्गीकरण का अभाव। तो ये था हमारा आज का क्लास। ऐसे ही कुछ वीडियो आगे और निरंतर हम लाते रहेंगे। अच्छा लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, ठीक है।